हेलो फ्रेंस कुमुद्नी की वेज़िसी में में आपका सौगत है आज मैंने बहुत ही टेस्टी पाच्चत दाना बनाया है जिसको मुखवास भी बोला जाता है गुजराती में बहुत ही टेस्टी है फ्रेंस और इसके बहुत सारे अंग्यन फाइदे भी है तो यहां पे मैंन कुछ खर्बुज तर्बुज और पमकिन के बीस ले लिये हैं साथी में मैंने आधा कप धनिया दार लिया है और एक कप मैंने अजवाइन लिया है आधा कप मैंने तिलसी लिये अर्शी के बीच और आधा कप मैंने इसके इसके ने सोवा दाना लिया है सोवा दाना के लिए बहुत सारे फायदे हैं जो पेट में गर्मी होती है गैस ऐसीडीटी बनती है ये सब चीज के लिए बहुत फायदा करता है साथी में मैंने यहाँ पे साथी में मैंने एक कप सफेद तिल ले लिया है और एक कप मैंने इसके अंदर बड़ी सोपली है एक चमज में ने ये लवंग ले लिया है और इसमें हम 2-3 चमज हल्डी मिलाएंगे हल्डी जो हमारे किचन में हम यूज़ करते हैं वहाई हल्डी देगी और नमक डाला है मेंने 2-3 चमज अगर हल्डी नमक जादा हो जाए तो कोई टेंशन की बात नहीं है और इसमें 2-3 छमच इस तरह से पानी मिला देना है हाथों से, पहले इस तरह से मिलालीज़े हल्डी नमक को इस मुख्वास को खाने के बहुत सारे फायदे हैं पेट में जलन हो, कच्ची धेकारे आती हो या फिर आप खाना खाने के समय प्याज वेगेरा खाते हैं तो मुझे उसे प्याज की स्मेल आती हो वो पाचन के लिए अच्छी रेती है जुलन नहीं होता है ऐसी दीटी के प्रब्रॉम नहीं होती है तो फिरंस यह सारे ही जो मैंने बिये लिए हैं यह सब हमारी पेट के ल संकर्मन होता है उस तरी बचाता है आपको अजवाइन के फायदे बतानी के जुरूरत नहीं है कितने फायदे हैं खून भी साफ करता है तो इसी दीड़ह देखिए जो मैं आज सिंपल सी रेसिपी बता रही हूं मुखवास की लेकिन यह साधरन सी रेसिपी बहुत ही से चलाते हुए लगातार भूनेंगे ताकि चारो तरफ से हमारे जितने भी भी ये हैं वो भूना जाए फ्रेंस देखिए कलर भी बहुत सुंदर है जम गोल्डन कलर के जैसा दिख रहा है न आपको मार्केट में आप जब ये सिट्स खरिटने जाएंगे एक पैकेट 100 ग्राम हो गए है इसको फ्राइ करने के लिए कम से कम 10 मिनित का समय लगता है तो देखिए यह जब फ्राइ हो जाए अच्छे से सभी चीछ चमकने लगे ठंडा होने के बाद एक चालन नीजिए और इस तरह से चाल लेजिए जितना भी एश्ट्रा हल्री और नमक रहेगा वो निकल चालते जाएंगे और डबे में रखते जाएंगे फ्रेंस आपके इधर इस रेसिपी को क्या बोला जाता है जुरूर मुझे कमेंट कीजिए यह सिंपल सी रेसिपी है लेकिन बहुत ही असाधारन है क्योंकि इसके फायदे मैंने आपको बता है जो पेट की संबंदी सांसों की समंद्य, ACDT, बधज मी बहुत सारे चीजों में यह फायदा करती है और यह इस तरह के से रोष्ट करके मतलब सेका हुआ बना के रखेंगे ना यह टाइड कंटेनर में तो यह 6 मिन से ज्यादा यूज में आ सकता है तो यहाँ पे देखिए कितना सुन्दा सा हमारा मुख मुखवास बनका रेडी हो गया है सुबह नास्ते के बाद भी खा सकते हैं आप बड़े बड़े होटल में देखिंगे ना आपको इस तरह का मुखवास मेरे का खाने के लिए तो यहाँ पे बहुती साधरन सी यह रेसिपी लेकिन बहुती जल्दी बनने वारी रेसिपी है और बहुत ही अच्छी रेसिपी है तो मेरी यह रेसिपी आप जब देखिए तो इसको नजर अंदा न करें लाइक शेयर जुरूर करें कहां से देखने यह भी बताए और मेरे बोलने से इस तरह की रेसिपी बना कर खाईए यह आपके घुटनों के लिए पेरों के लिए हैं तो फ्रेंस मेरी वीडियो को सपोर्ट कीजिए सेयर कीजिए